आज मैं बनाने जा रहा हूँ एग मसाला ओर्स यानि कि मसाला ओर्स तो आजकल बहुत पॉपुलर है उसमें हम अंडे का इस्तेमाल करेंगे धेर सारे वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करेंगे और हमारे इंडियन मसालों का इस्तेमाल करके एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सी दिश बनाओगा जो की आपके नाश्ते के लिए कंप्लीट मील का काम करेंगी इसके इंग्रीडियन क्या-क्या है यह मैं आपको मता देता हूँ यह मेरे पास सादे ओर्स है अंडे है! तोड़ासा काली मिर्च का पाउडर है, धनिया पत्ती गार्निशिंग के लिए है, लहसुन है चात मसाला है, बारी कटा हुआ अधरक है, पुदीना है, प्याज है, फ्रेंच बीन्स है मेरे पास गाजर है, टमाटर है, और इसके साथ ही हम इंडियन मसाले जो होते हैं, उनका इस्तिमाल करेंगे मेरे पास यहाँ हल्दी पड़ी हुई है, गरम मसाला पड़ा हुआ है, लालमेश पड़ी हुई है, धनिया पाउडर पड़ा हुआ है तो एक अच्छा सा इंडियन मसालों के फ्लेवर के साथ हम ये ओट्स को बनाएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं एक मसाला ओट्स तो सबसे पहले क्या करना है हमें एक पैन में थोड़ा सा तेल ले लें और तेल को गरम हो जाने देना है जैसे ही तेल गरम हो जाता है इसमें आधा चम्माश एक दम बारिक कटी हुई अद्रक डानेंगे हैं क्योंकि अंडे का इस्तेमाल कर रहे हैं और जो एक येलो होता है वो थोड़ी गैस क्रियेट करता है अगर आप अद्रक और लेसुन का इस्तेमाल करें तो ये जो एक येलो गैस क्रियेट करता है वो गैस आपको क्रियेट नहीं होगी विकॉस ये जो अद्रक है डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है तो थोड़ा सा हम अद्रक को पकाते हैं और अब इसमें एड कर देंगे हम बारिक कटे हुए लेसुन लगबग दो कलिया लेसुन की बारिक काट कर आप डाल दें एक चीज और सुनी गई है कि जो एग यलो होता है उसमें कोलेस्ट्रॉल होता है लेसुन खाई ये साथ में लेसुन जो है कोलेस्ट्रॉल को कट करता है रादर आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है कभी भी आप अंडे का इस्तिमाल कर रहे हूं, साथ में लैसुन का इस्तिमाल कर लें और बेफिक रोकर अंडे खाएं, आपको कोई नुकसान नहीं होगा अब हमारे अधरक और लेसुन दोनों पग गए हैं, तो हम इसमें डाल देंगे प्यास, बारी कटी हुई प्यास, आधी प्यास, बारी कटी हुई इसके अंदर और प्याज को भी फोड़ा सा पिंग होने तक कर लेते हैं तो प्याज हमारी पिंग हो गई है अब इसमें एड़ करते हैं हम गाजर फ्रेंच बींस आपको जो वेजटेबल पसंदें आप वो डाल सकते हैं आप मटर का इस्तेमाल कर सकते हैं या जो भी वेजटेबल सापको पसंद आते हैं और इसमें जो यह सबजी हैं इनको बहुत ज्यादा पकाना नहीं है थोड़ा गरंच रहेगा तो ज्यादा अच्छा लगेगा और वै थोड़ी सी हल्दी एक एक पिंच डालना है साथ में अंडे के साथ काली मिर्च का इस्तेमल बहुत अच्छा रहता है बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है उसको एक मिक्स करने के साथ ही यह मसाले बहुत जल्दी जलते हैं तो मोईश्यर चाहिए मोईश्यर और विटामिन C से तमाटर इसके अंदर और तमाटर डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे लगभग 50 ग्राम ओर्ट इसके साथ ही थोड़ा फूप होंगे और इसको सेकेंड तक लगबग आधा मिट तक चलाया ताकि यह जो सारे वेजिटेबल्स का और टमाटर का जूस का वो उर्स के अंदर चला जाए और सारे मसाले भी उर्स के अंदर तक और से अब्सॉर्ब कर ले और जैसे ही यह पूरी तरह से ड्राइ होने लगेगा तब हम इसमें दो अंडे फूर्टर डालेंगे और अब इसको थोड़ा तेजी से चला लेना अंडे का कच्चा पन निकल जाए इतना हमें कुक करना है और इसके बाद इसमें अड़ करेंगे पानी पानी डालने के बाद पूरी तरह से सारे व और इसको आप सूखने तक थोड़ा सा ड्राइ होने तक हम कुप करेंगे ये इसको दो से तीन मिट तक हम चलाते हुए पकाएंगे ये हमारा जो एग मसाला उट से आप जेख सकते हैं तेक होना शुरू हो गया इसको एक बर अच्छी तरह से और चलाएं आप चाहें तो इसको धनिया पत्ती बाकी हम गार्निशिंग के लिए रखेंगे और इसके बाद एक मिक्स और और अब इसको हम सर्फ करते हैं सर्फ करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला उपर से आप चाहें तो थोड़ी सी काली मिर्श भी डाल सकते हैं एक चुटकी काली मिर्श डाल दें और थोड़ी सी धनिया पत्ती और पुदीने के पत्ते से इस तरह से गार्निश करके और ये तियार है आपका एग मसाला ओट्स बहुत हेल्दी है, प्रोटीन और विटामिन से भरपूर है जरूर ड्राइ कीजेगा अपकी बार आप जिम से आएं तो ये बना कर खाईएगा आपको प्रोटीन तो मिलेंगे मिलेंगे साथ पे डेर सारे विटामिन भी मिलेंगे इसी तरह की इंटरस्टिंग रेसिपी इसके रिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और हमारे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो उन्हें शेर और लाइक करना भी न भूले अगली बार एक और इंटरस्टिंग रेसिपी लेकर आ रहा हूं मैं बचलरस्टिंग मैं